हलो गाइज कैसे हो आप लोग आज संडे है और मैं जा रहे हूं आज खूमने के लिए मैं आपको पता थो आज का मौसम भूखती सुंदर हुआ था तो मौसम को देखते हुए मैं निकल पड़ी खूमने के लिए और मैं पहुच गी अपने नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन और म मौन सिरी खूमने के लिए म सब्लसा सकति करें बहुत है कि लिए मुझ आपको बताती हुओ कि कहां जा रहे हैं को में खूमने के लिए तो यह मत्रों करिक् elevator मे तो बहुत ही बिंडिती करेम मंडी ऊस्ट किस्टेंस टो फिर उले हमें बैंड़ की चेंश किया है क्ष्च जा जल्दबाजी में आकरके सीट यहां पर ले ली और लक्यली हमें यहां पर लेडी सीट मिल गई और बैड के हम फिर वहाँ से आया है यहां पर हमने फिर आगजित लिया क्योंकि हम पहुंच चुके थे हमें जाना था अक्चली लो दी गार्डन तो गय्ट लू से हमने एक्जित किया और यहाँ से हमने 15 रुपीज में आटो करकी हम फिर वहाँ पे कहा है खान मार्केट से लोधी गार्डन लोधी गार्डन आज क्यों जा रही थी उसका रिजन ये था कि मैंने एक रील देखी हुई थी जिसमें पिंक फ्लावर्स की रील थे और बहुत ही अच्छी मतलब बहुत ही अच्छा रील लग रहा था और मुझे ये पता चला था कि वो लोकेशन लोधी गार्डन में तो आते आते मुझे थोड़ा बहुत तो दिखा पर वैसा नहीं दिखा जैसा मैंने रील में एक्चुली देखा हुआ था बर ढहाँ था यह यह सब आलेडी मैंने देखा भी था लेकिन वो रील वाला जो लोकेशन था वो नहीं देखा था मैंने तो अब यहां पर हम ढूंट रहे हैं कि वो लोकेशन कहां पर है जो हमने रील में एक्चुली देखे है फाइनली मुझे यहां से थोड़ा सा उसका पार्ट मिल गया य चाहरे पिंक पिंक कलर कैसे फार्स जैसे थे अब अब मुझे एक्चुली इनका नाम नहीं पता क्या है इनका नाम आप देखके बताओ कमेड में किया नाम यहां पर पच्चियं भी हैं यह ही कभूत चाहणी बहुत शाओर और फिर यहां पर हमने यहां पर अपना कुछ व क्योंकि यहां पर जाने का कोई चार्ज नहीं है आप बिल्कुल फ्री आफ कास्ट एंट्री है यहां पर बंदर भी आपको देखने को मिल जाएंगे अच्छी अच्छी सी लोकेशन है यहां पर यह बना हुआ है ऐसे लोडी गार्टिन का यह फेमस वो बोल सकते हैं एक गेश सूग है और यह फेट्रीज वगर अलग तरीके से फाइनली यहां पर हम घूमते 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 धग भी जा रहे थे वैसे थूप तो आज नहीं थी मौसम तो घूमने वाला ही हुआ था आज आज का मौसम हमारा साथ दे रहा था लिस्तीर से मैं आप लोग को दि जा करके देखो तो यह और भी अच्छा लगता है सीरिसली इसकी बारे में उतनी हिस्ट्री तो मुझे नहीं पता पर जितनी पता है ना आपको बताई सकती हूँ यहां पर फिर हम घुमते घुमते थक गय थे तो अब हम सोचे थे थोड़े देर बैट के आराम करने हम जहां पर हमने कुछ वीडियो बनाया कुछ फोटो शूप किया थोड़ा सा लोकेशन यह वाला प्यारा लग रहा था आप बताना आपको कैसा लग रहा था मैंने और मेरी दोस ने ऐसा घूम गूम के वीडियो बनाया और इसके बाद फाइनली अब हम यहां पर पहुंचे हमें ए बिल्कुल हमें इंस्पिरेशन मिलती है कि हम आप लोग लाइक करो हम आपको डेली कुछ ने कुछ ने दिखा सके हैं यहां पर हम जहां पर भी घूमने जाते हैं कोशिश करते हैं कि सब कुछ कैप्चर कर ले पटकर जो नहीं हो पाता उसके लिए सौरी तो भी मैं आगे भ अपना काम खतम करने के बाद अब हम इस लोकेशन पर आ गये थे जहां पर थोड़ा सा फिल्ड जैसा था ओपन फिल्ड था और मौसम तो आप देखी रहे हैं कितना सुहाँ यहां पर हम बैट करके कुछ तेर अपना टाइम पास कर रहे थे बैठे हुए थे यहां पर अच् बहुत दिर हमने कोशिश किया कि हो जाए लेकिन थोड़ा बहुत चांस ऐसा लग रहा था कि अब हो जागा लेकिन नहीं हुआ और फाइनली फेल्ड हो गया आप लोग बताना आप में से कौन यह कर लेता है एक बारी में किसे बाटल स्टैंड हो जाती है हो जाती है या नह सब्सक्राइब हो जाता है यह लोग यहां पर पकायता डेकोरेशन वगएरा करके मैं कितने ध्यांस होने देख रहे हूं सेडियसली मैं मुझे आइडिया मिल रहा है कि मुझे अपने बार्थदे की प्लानिंग कैसे करनी है और इसके बाद से मौसब का इंजरा लेते हुए पूरा वर्पूल हमने यहां पर कुछ पीडियो वगएरा बनाई और देन मेरे यहां पर कुछ समान चुट गया था मैं वह लेने गई और लेकर के वापस आई तब तक यह लोग थोड़ा सा आगे निकला थे यहां पर पीने का पानी भी मिल जाएगा वह भी यहां पर फां कंट्रिली और हम आगे अपने नोईडा सक्टर 15 अब हम दोनों ही बहुत जादा थग गए थे तो हमने कुछ खाया नहीं था तो आने के बाद खाया हमने मोमोज और यह स्लाइस तंदोरी मोमोज मुझे बहुत ही अशा लगता है मोमोज तो मेरा फेवरेट है मोमोज की जित